इसरायल हमास के बीच छुड़े युद्ध में हजबुला लगातार इसरायल पर दबाव बना रहा है अपने खतरनाक दोन और मिसाईलों से इसरायली एर श्पेस में घुसकर हंले भी कर रहा है हिजबुल्ला लड़ा के लगातार इस्राइली सेना और उसकी ठीकानों पर रॉकेट से बरसा रहे है लेबनान का हिजबुल्ला भी इस्राइली सेना के लिए बड़ी मुसीबत बना हुआ है हजजबुला लगातार इस्टराइल के उत्रे हिस्से पर हमला कर उसे दहला रहा है हजजबुला के तावर्ड तोड रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन हमलों से इस्टराइल में तनाव चरम सीमा पर है और अपने अभियान को जारी रखते हुए हिजबुला ने एक बार फिर इसरायल को दहलाया है हिजबुला ने उत्तरी कबजे वाले फिलिस्थीन में स्थेत विबिन इसरायली सेन ठिकानों और सेना के ठिकानों को निशाना बनाया है ऐसा करके हिजबुल्ला ने अब खुलेाम जंग का एलान कर दिया है हिजबुल्ला ने बताया कि इस ओप्रेशन में उसके एक लड़ाके की अलकुद्स के रास्ते पर लगी चोटों के कारण मृत्य हो गए शहीद की पहचान इबराहिम हसन फदेल के रूप में हुई है जो 2003 में दक्षिन लिबनान के टॉलाइन शहर में पैदा हुआ था हिजबुल्ला ने घोशना की कि उसने दोपहर 12 बजे से लेकर 12 बजे के बीच दो बार अल राहिप सैनिस्थल पर जासूसी और निगरानी उपकरणों को सफलता पूरवक निशाना बनाया और पहला हमला तोप के गोले दाग कर किया उसके बाद ड्रोन से दूसरा हमला किया गया हिजबुल्ला के हमले यही नहीं रुके ठीक दो घंटे बाद यानि की दो बजे समोह ने हदाब यारोन साइट के पास एक इसरैली सेने तैनाती को तोप से निशाना बनाया बाद में शाम चार बज कर चालिस बजे कबजे वाले लिबनानी शेबा फार्म में जिबदीन साइट पर प्रतिरोध द्वारा रॉकेट लॉंच किये गए इसके बाद शाम चार बज कर पैतालिस बजे कफार चौबा पहाडियों में रामथा साइट पर एक और रॉकेट हमला किया गया इसके बाद ठीक पांच पंद्र बजे भी हमले जारी रहे जब हिजबुल्ला के लड़ाकों ने उप्युक्त हतियारों के साथ बायत बिलडाल साइट पर एक इसराइली तैनाती को निशाना बनाया पांच पच्चिस बजे तोब खाने के गोले हनीता बेस के आसपास एक इसराइली सभा पर गिरे रुएसत अलालम साइट से शेबा फार्म और कफार चौबा पहाड़ियों के बाहरे इलाकों और बागों में मशीन गण का उप्योग करके किये गए इसराइली हमलों के जवाब में लेबनान में इसलामिक प्रतिरोध ने कहा कि उसने मशीन गण से निशाना बनाया फिर साथ दस बजे समू ने राहिप साइट के पास एक सैयुक्त सैन और खूफिया बल पर रॉकेट से हमला किया जिससे सीधा हमला किया गया हिजबुला के भीशण हमलों से इसराइल में तनाव है इसी को देखते हुए इसराइली रक्षा बलो के प्रवक्ता रियर एड्मिरल डैनियल हैगरी ने कहा कि इसराइल एक महत्वपूर्ण सप्ता के लिए तैयार है हैगरी ने जनता से सतर्क रहने के अपील की है क्योंकि ऐसी आशंका है कि हिजबुला एक बार फिर से बड़ा हमला कर सकता है उन्होंने कहा कि से ना किसी भी संकेत के बारे में तुरंत अबडेट करेगी के बारे में कि लक्ष लिए फिर्न कर बारे मारे में कर बारे में से ना कर लिए इस्रीशा कर वेजबु तैन के जन्म मीमस कर टे समयां meansителES उस्पोरी ओरेफडने कनी दोर्वेबारी के लेखे एलेसे से एिछ इस्रया caि चॉम्ै उम्सारी नेप मेरफ इसोड़ जियटूरी चाही डिरे कारे VISTA विетक हैegज उन्यूजरी को कुल एthemारे से प्यींूरी आ manner we can see that Hezbollah is preparing to launch an extensive attack on Israel while endangering the Lebanese civilians. We warn the civilians located in the areas where Hezbollah is operating to move out of harm's way immediately for their own safety. Hezbollah's ongoing aggression risks dragging the people of Lebanon, the people of Israel, and the whole region into a wider escalation. Israel will not tolerate Hezbollah's attacks on our civilians. We are operating in self-defense from Hezbollah and any other enemy that joins in their attacks against us. And we are ready to do everything, everything we need to defend the people of Israel. This is the time when the President of the Staff of the United States, Ameriky Y.U. Sena General Charles Q. Brown ने Middle East में एक आगोशित यात्रा शुरू की है, ताकि शेत्रिये युद्ध से बचने के तरीकों पर चर्चा की जा सके. लेकिन जिस तरह से Hezbollah उत्री इसराइल पर कहर बर पा रहा है, इससे इसराइल को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है. Hezbollah के इन हमलों से इसराइल को भारी नुकसान हो रहा है. आली में Hezbollah ने कीरियत शमोना पर रॉकेटों से हमला किया, इसके साथ ही इसराइल के करीब 14 थ्योंने थिकानों पर भी हमला किया गया. हिजबुल्ला के लगातार हो रहे हमलों से इस्राइली बल अलर्ट तो है लेकिन वे दो फ्रंट पर जंग लड़ने के लिए मजबूर है हिजबुल्ला के हत्यार और घातक ड्रोन इस्राइल के आयन डोम को भी चक्मा देने में कई मायने पर खरे उतरे है ऐसे में किसी बड़ी जंग की शुरुवात से इस्राइल के लिए बड़ी मुश्किले खड़ी हो सकती है